हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आपके लिए हम फिर से एक एम एस आई का GeForce R T X graphics three zero eight zero लेके आए हैं। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि ये जो ग्राफिक कार्ड है बहुत ही लेटेस्ट मॉडल का है और मैं इसे Unboxing करने वाला हूँ। और एक बात मैं बता दूं दोस्तों, एम एस आई का ही मदरबोर्ड में मैं इसे टेस्ट भी करने वाला हूँ। मैं इसे असेंबल करके फिटिंग करके सब चेक करने वाला हूँ और मैं इसे वीडियो भी बना रहा हूँ। मेरे ये कस्टमर का रिक्वायरमेंट था कि मैं इसे टेस्ट करके भेजूँ, तो इसी बहाने मुझे वीडियो बनाने का मौका मिल गया आप लोगों के लिए। तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो बना के आपको सभी को दिखा दूं। और दोस्तों ये मैनुअल बुक है जो कि हमेशा निकलते रहता है, हर एक मदरबोर्ड ग्राफिक कार्ड में सब में निकलते रहता है। तो दोस्तों ये मदरबोर्ड में मैं असेंबल करने जा रहा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या है। और ये दोस्तों ये जो है ग्राफिक कार्ड होल्डर है, जो कि ग्राफिक कार्ड जब मदरबोर्ड में जब लगे तो इसे होल्ड करने के लिए लगाया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये ग्राफिक कार्ड मुझे निकालने में बहुत ही खुशी हो रही है क्योंकि ये बहुत ही महंगा और बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है और ये टेन जी बी का ग्राफिक कार्ड है और लेटेस्ट मॉडल का ग्राफिक कार्ड है दोस्तों। तो मैंने इसे अभी अनबॉक्स कर दिया, अभी मैंने निकाल दिया है। अभी आप देख सकते हैं इसमें तीन तीन कूलिंग फ़ैन दिया है दोस्तों। आप इसमें देख सकते हैं इसका हीट सिंक बहुत ही ज़बरदस्त दिया हुआ है क्योंकि ये जब यूज़ होगा तो बहुत हीट होगा, इसीलिए एम एस आई ने इसमें तीन तीन फ़ैन दिया है ताकि ये कूलिंग जल्दी हो सके। क्योंकि आप जब गेम खेलते हो तो आपका जो गेमिंग लैग नहीं करे, सिक्सटी एफ पी एस से नीचे रहे, क्योंकि हीट होने के कारण ही मतलब कि एफ पी एस घट जाता है और थोड़ा स्लो हो जाता है। तो इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आने वाला है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल में, बैक साइड में कैसा है। तो दोस्तों मैं इसे अभी निकाल के मैं एम एस आई का मदरबोर्ड में ही लगाने वाला हूँ और आप देखते रहिए हमारे इस वीडियो को और लाइक और सब्सक्राइब जरूर दे दोस्तों। और मैं दिखाने जा रहा हूँ ये एम एस आई का मदरबोर्ड है दोस्तों, इसमें राइजन सेवन प्रोसेसर डाला गया है दोस्तों और ये एस एम पी एस है कूलर मास्टर का। और ये जो दोस्तों एम एस आई का मदरबोर्ड में इसी में टेस्ट करने वाला हूँ एम एस आई का जो ग्राफिक कार्ड है। तो दोस्तों मैं इसे अभी निकाल लेता हूँ, मैं अभी निकाल लिया है। अभी मैं इसे यहाँ पे लगाना है, आपको मैं दिखा दूँ पहले, यहाँ पे लगाना है इस ग्राफिक कार्ड को। तो दोस्तों हम इसे लगाने जा रहे हैं दोस्तों, आप देखिए। तो दोस्तों मैंने इसे लगा लिया है और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही खुशी हो रही है मैं इसे वीडियो बना के, क्योंकि मैं आप सभी को दिखा सकूं और हमारा कस्टमर का रिक्वायरमेंट जो था वो मैं पूरा कर सकूं। तो मेरे कस्टमर ने भी बोला था वीडियो बना के मुझे भी भेज देना, तो मैंने इसे वीडियो भी बनाया। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जब ग्राफिक कार्ड डालेंगे तो ये लॉक होता है दोस्तों, ये लॉक हो सकता है क्योंकि जब लॉक नहीं होगा तो आपका ग्राफिक लूज़ होगा। और दोस्तों ये कूलर मास्टर का one zero five zero S M P S है, क्योंकि जब हम गेम खेलते हैं तो जब हम गेम खेलते हैं तो क्या होता है, हमारा जो एस एम पी एस है वो अच्छी तरह से पावर नहीं दे पाता है। इसीलिए आप कभी भी लगाएं तो हाई वोल्टेज वाला जो सिक्स फिफ्टी, सेवन फिफ्टी वाट का हो, क्योंकि ये थाउजेंड फिफ्टी वाट का है। मैंने इसीलिए इसे सेलेक्ट किया ताकि ये इस ग्राफिक कार्ड के साथ में मैचिंग करे और कुछ प्रॉब्लम ना हो कस्टमर को। तो दोस्तों मैंने अब इसे निकाल लिया है और अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि इसे कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो आप देखते रहिए मेरे इस वीडियो को। तो दोस्तों मैं इसे पहले डब्बा को हटा देता हूँ और मैं आपको पूरी तरह से अच्छे से मैं दिखाऊंगा वीडियो। तो दोस्तों मैंने अभी ये निकाल दिया है पैकेट से। अभी इसका जो देख रहे हैं आप जैक, ये सब लगाना है, कैसे लगाना है मैं इसे दिखाऊंगा। और दोस्तों एक बात मैं बता दूं, ये जो कूलर मास्टर का जो ये एस एम पी एस है बहुत ही अच्छा है दोस्तों। इससे बेस्ट तो मैंने अभी तक नहीं लगाया किसी में भी, क्योंकि इसका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। तो अभी मैंने इसका स्टिकर निकाल दिया है और आप देख सकते हैं मैंने अभी केबल भी कनेक्ट कर दिया। और ये जो केबल बचा हुआ है इसे हम रीपैकिंग करके हमारे कस्टमर को फिर सेंड कर देंगे, ताकि उनको कभी कोई दूसरा मदरबोर्ड में या हार्ड ड्राइव में लगाने में दिक्कत ना हो। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सब रेडी कर चुका हूँ, मैं असेंबल करके पहले रेडी कर चुका हूँ। अब मैं मुझे बस इसे ऑन करने का ज़रूरत है दोस्तों, मैं ऑन करने वाला हूँ। ऑन ऑन करके मैं दिखाऊंगा दोस्तों। ये अभी एस एम पी एस में मैंने केबल नहीं डाला है, मैंने एस एम पी एस में केबल नहीं डाला है, अभी मैं डाल चुका हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे इस वीडियो को। अभी मैं इसे शॉर्ट करके ऑन करने वाला हूँ दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं आप। तो दोस्तों मैंने अभी शॉर्ट कर दिया है, अभी ऑन भी हो गया। और आप देख सकते हैं यहाँ पे गेमिंग प्लस लिखा हुआ है दोस्तों मेरे मदरबोर्ड में ग्राफिक कार्ड के नीचे, ठीक नीचे साइड में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ग्राफिक कार्ड का फ़ैन घूम रहा है और मैं इसी के डिस्प्ले को भी दिखाऊंगा। और आप देख सकते हैं ये गेमिंग प्लस लिखा हुआ है और डिस्प्ले को भी मैं दिखाऊंगा, क्योंकि इसके जो प्रोसेसर है, जो ए एम डी प्रोसेसर, ये राइजन सेवन प्रोसेसर है और जो ग्राफिक कार्ड है बहुत ही अच्छा है और इसके साथ परफॉर्मेंस बहुत अच्छा मैचिंग करने वाला है। और जो गेम खेलेंगे और जो भी आर्किटेक्चर वगैरह जो भी कुछ यूज़ करेंगे इसमें बहुत ही अच्छा, यूज़र को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है और मैं इसका जो ड्राइवर है, इसका जो ड्राइवर है, इसका ड्राइवर को भी मैं इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी ये फ़ैन रुक गया है दोस्तों, क्योंकि अभी ये हीट नहीं हुआ है। जब ये हीट होगा, ऑटो हीट होता है तो ऑटोमेटिक घूमेगा फ़ैन। तो दोस्तों अभी देख सकते हैं इसमें मैंने विंडोज़ टेन पे ऑलरेडी डाल चुका हूँ, क्योंकि ये थोड़ा लंबा वीडियो ना हो इसलिए मैंने शॉर्ट में बनाया दोस्तों आप लोग सभी के लिए। और ये हमारा कस्टमर का भी रिक्वायरमेंट था, बहुत खुश हो गए हमारा कस्टमर इसे पाके, क्योंकि कस्टमर को बहुत ही जल्दी था इसे यूज़ करने का। तो मैंने रेडी करके मैंने भेज भी चुका हूँ। मैंने भेजने के बाद कस्टमर से मैंने पूछा कैसा लगा, तो उन्होंने बहुत ही अच्छा रिप्लाई दिया, क्योंकि सिस्टम बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इसका जो एमआरपी प्राइस है आप देख सकते हैं दोस्तों, ये one lakh fifty five thousand का है। लेकिन आप ऑनलाइन या गूगल में कहीं भी सर्च करके देखेंगे तो ये इससे भी प्लस में मिलेगा, one lakh sixty thousand plus में ही मिलेगा आपको, इससे कम में नहीं मिलेगा। क्योंकि दोस्तों मैंने जहाँ भी देखा गूगल में सब जगह देखा ये three zero eight zero M S I का, तो ये one lakh fifty thou fifty five thousand से प्लस में ही दिखा रहा है, नीचे नहीं दिखा रहा है। लेकिन दोस्तों हम लोग ये होलसेलर है, हम लोग का यहाँ पे जो शॉप है यहाँ पे हम लोग होलसेल डील करते हैं और हम लोग सबसे बेस्ट प्राइस में देते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे Nvidia GeForce R T X three zero eight zero graphic card detect कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को आपको देख के कैसा लगा और कैसा आपको अच्छा लगा नहीं लगा, इस प्लीज़ आप मेरे इस कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स दे सकते हैं और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें ताकि मैं इसी तरह आप सभी के लिए वीडियो बनाता रहूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो ग्राफिक कार्ड मैंने बोला था टेन जी बी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ten G B graphic card detect कर रहा है और जो कि यहाँ पे थर्टीन जी बी दिखा रहा है अप्रॉक्स टोटल मेमोरी में। यहाँ पे आपका थ्री जी बी रैम से ऐड हो चुका है क्योंकि जो हमारा रैम है वो रैम से थ्री जी बी ऐड हो चुका है ग्राफिक में और जो ग्राफिक कार्ड है टेन जी बी का, तो टोटल मतलब थर्टीन जी बी हमारा ग्राफिक कार्ड दिखा रहा है। तो दोस्तों इसमें गेम खेलने में बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों। तो मैं तो गेम तो नहीं खेलूँगा लेकिन मैं तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए बाय दोस्तों। सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।